कि आई ये बात करते हैं अगले कॉलर से ज्वी नमस्कार स्वागत है आपका सबसे पहले तो आप टीवी का वॉल्यूम कम करके बात कीजियों सवाल करें सवाल आपका सवाल आपका है मेरा सवाल में डाइबिटिक पेशेंट हूं और में एक गोली जीमर तू लेरी और हमें पैसी जवाई लेरी उसे मेरी शुगर करीब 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 कंट्रोल हो जाती है लेकिन मेरे कुछ चाहे जब राज को जाज़ता नीम की परेखानी रहती है और प्रेट मे मेरे को नीम नहीं आथी है ठीक है मैं डाइबिटिक पेशेंट हूं मैं गोली ले रही हूं और मैं बैसी भी ले रही हूं ठीक है मैं समझ गया आपकी एज का पता चलिया तो मैं आपको आसानने उसका बता जीता हूं कि एज आपकी 25 2.5 एनने से लिए गोली लिए लेनी पड़ी है ठीक है तनी यह बड़ा गलत है एक सिर्का आता है जिसे जैतून का सिर्का कहते हैं जैतून का सिर्का ये तीन चमच आप एक गिलास पारी में डालके रोजाना रात के समय पिया करें एक गिलास पारी में डालके छोटे चाय के चमच आप देखेंगे कि पहले दिन से आपको सुकून मिल गया बिल्कुल दिमा और बहुत सारे फाइदे इसके आपको जो डाइप्टीज की दवाएं के नुखसानात होते हैं वो भी नहीं हो नहीं देता आप इसे इस्तेमाल किया करें और पूरा जीवन आप सेहत के साथ गुजार सकते हैं अमित हमारे साथ स्वागत है अमित आपका जी बताइए हमको पेट में कीरा हो जाता है जी और बोलिये आप जानते हैं अनार को हम खाते हैं इसके बीच को चिलका फैंक देते हैं अब की बार आप चिलका फैंकिये नहीं हलकिसे सुखा के इसका पौडर बना लीजे और दो चुटकी अनार का चिलका का पौडर और दो चुटकी आप लीजे नमक जैतून जैतून का एक रसायन आता है जिसे नमक जैतून कहते हैं ये जायके में नमक नहीं होता दो चुटकी में इतना आए यह चुटकी हम इसे कहते हैं दो चुटकी जैतून का नमक और दो चुटकी अनार के छिलके का पाउडर एक गिलास पानी मिला कर रोजाना पी लिया करें आपकी दोनों समस्याएं का हल होना मुम्किन है अगले कॉलर है हरियाना से हमारे साथ डॉली स्वागत है डॉली जी नम का अशकार यह जाए गिला है का अक इसे दग्सक्राएं था नियुटे अशकर, मैं मेरे पूरी बास सुनेवाट मेरे वाच्छी नकात पारा ही रहता है और यह स्वाद्वी बट्य गल्सकार पैरों मेरे पारों मेजितनी रहती है पूरी मेरे काम निएक अर्खश प्सादम मेरा बढ़ रहा है तो पांसास साल पी दिक्तत है ये बढ़ती जारी है कोई तक प्रेकी दवाई हैं भी कोई अराम नहीं हो रहा मेरे को तो ये मंगवाया का तलोंजी नमक समगवाया था अब यहीं में बता दिये प्रीप है मेरे दिये या कैसे इनकी बढ़ना है ठीक है ठीक है थायराइट का टैस्स अगर नहीं कराया हो तो आप करा ले ये सब जो वह हैं आपको प्राब्लम थायराइट भी हो सकता है आपको तो एक बार करा ले थायराइट का टैस्स और ये कलों है इसे लेना शुरू करें आपकी जिस दिन से लेंगे उसी दिन से आपकी एसिडिटी गैस और अनीजी नैस यह सब खतम होने लएगे पहले इसको ठीक कर लिए फिर दद के लिए आप गौन स्याह लेना जब यह ठीक हो जाए तो गौन स्याह लेना और वह अधा-धा ग्राम फिर आपको वाल पर फाइदा अम्किन है आपके बाल बी ंढ़ जाएंगे अए आपका मपी ठीक रहेगा द्द भी ठीक होना मुम्किन है सबर करना थोड़ा सा और आपका ठीक होना मुम्किन है कि दिल्ली से हमारे साथ मीरा स्वागत हैं मीरा जी अदाब मीरा जी मुझे मेरी उमर 45 है और मुझे जैसे कौनी की हडियों में दर्द रहता है और अंडर आम के नीचे जैसे कभी-कभी ना जैसे काला हो जाता है फंगस टाइप उसमें खुझली भी होती है लेकिन दवाई लेती हूं तो ठीक हो जाता है और तीन-चार महीन सब्सक्राइब करें लाज करें और यह सब अपना ठीक होना तैह है अगर थाइराइड नहीं है तो फिर आपको मैं बताता हूं देखे पैतालिस साल के बाद हर शख्स को जो भी यानि पैतालिस साल का है चाहिए वो औरत हो या मर्द उसके जिसम में कुछ केमिकल बनने समझ लीजे कम हो जाते हैं तो हर शख्स को मल्टी विटामिन्स और कैलिशियम लेना चाहिए यह आप लेना शुरू करें और एक हफ़ते में बस एक ही लेना अक्सा डॉक्टर रोजाना दो दो दे देते हैं तो उससे फिर एक और परिशानी हो जाती है के पत्री हो जाती है तो एक हफ़ते में एक आप ले जिन्दगी भर जो भी पैतालिस साल के जादा के हैं कैलिशियम मल्टी विटामिन्स जिंक और यह सब उसमें होता है ताबा जिंक वगएरा एक ही टेबलेट में सस्ती आती है एक हफ़ते में बस एक खानी है तो यह लेना शुरू करें सबसे पहले अगर इससे नहीं हो और थाइराइट भी टेस्ट कराना जरूरी है जो आप सिम्टम बता रहे हैं वो उससे बिल पहुंचा है और वो यह है कि तीन सो ग्राम दनिया सो ग्राम आवला सो ग्राम मेथी और सो ग्राम गौन मॉरिंगा इसको पाड़र बनाके एक टाइम या दो टाइम गरम पानी के साथ अगर लिया जाए तो थाइराइट वालों का ठीक होना मुम्किन है और यह बगार थाइ जी सवाल करें अपना यह सवाल यह करें जो इसमें जो ग्यास बनता है तो तो यह क्यास के लिए हमें अपना आमाश्य ठीक रखना चाहिए यह अगर अपना काम सही ना करे तो गैस बढ़ जाती है अचिड बढ़ जाते हैं कुछ को हलकी गैस बनती है जो उपर की तरफ जाती है किसी को भारी गैस बनती है जो नीचे की तरफ जाती है तो सिर्फ गरम पानी पांच बार पीने से भी गैस का बनना रुख सकता है एक घंटा धूप में चलने से भी पेट ठीक हो जाता है अगर बहुत जादा रोग हो तो अल्ची भूने और हलका सा भूनकर पौडर बना ले और इसको खाया करें एक चम्मश सुबा एक चम्मश शा खाया है इसाल तो इस में नमक य। बिल्कुल इंद्रची आप ठीक हो, जाएंगे आप पैट के समस्या चल रही है धानो जेगाइस यह नुस्के अपना लेगा फिर मरूब य। पोसस्थृ आपको और विद्रों पने जमा ठीक है। या फिर खाना उनका नहीं पच पाता है या फिर बहुत सारे से रोग होते हैं जिनके लिए वो बहुत सारे treatment करा चुके होते हैं लेकिन तब भी उन्हें फाइदा नहीं मिलता है लाब नहीं उठा पाते हैं सिर्फ और सिर्फ treatment में अपना खर्चा ही करते रहते हैं धन ही धन करने वाली बात ही आगर आपको relief नहीं मिल पा रहा है तो जुड़िया हमारे साथ क्योंकि सीधा आप लोगों की हकीम साहब से बात होती है आप लोग जानते हैं घरेलू नुस्के जो आप घर बैठे बैठे बना सकते हैं कोई भी संकोच नहीं करना है क्योंकि life कारेक्रम है द क्या नाम है कहां से बात कर रहे हैं जी जी सवाल आपका जी आपकी आवाज ठीक नहीं आ रही है आप नेटवर्क शेट में आके बात कीजिए आपके वाज बहुत कट-कट के आ रही है हम कुछ नहीं समझ पा रहे हैं हमें सवर्की भी मादी ने बटा सॉराइशिस शुगर की शुगर की अच्छा जी और देखे जिसको डायबटीज पीछे लग गई उसको कुछ नकुछ नुक्सान पहुचाती रहती है जो दवाई आप खाते हैं डायबटीज की वो खाया करें लेकिन एक ऐसी पर पाता है एक सिर्का है जिसे जैतून का सिर्का कहते हैं अगर ये तीन चामच छोटे चाये के चमच रात को पानी में मिलाकर पी लिए जाए रात को और दिन में भी पी सकते हैं जिनको ज्यादा प्राबलम है तीन छोटे चाय के चम्मच एक गिलास पानी में मिला कर तो डायपटीज से होने वाले नुखसानात को ये रोकता है और डायपटीज को एक जगा रोक कर रखता है और हमारा जीवन क्योंकि बहुत कीमती है औ आध्याओं के रोगों को भी चंडnh करता है और इनफेक्शन को भी 아닌 करता लीवर का भी ख्यार लगता है किड्नी ने का भी ख्यार लगता Almost तो अगर आप ले सकते हैं तो जैतुल का 3 कम चम्मच जो बहुत बड़की रोज्य मिले सकते आपके समस्या का हल होग ने मिलआ से मनीश हमारे साथ स्वागत है आपका जी मैं मेरी पापा के लिए पूछना था उनकी एज है 50 ठीक है और उनको थोड़ी सांस की प्रॉब्लम में और घुटनों में मतला प्रॉब्लम रहती है उनको सूजन और चलने में ऐसे थोड़ा टेड़े से होके चलता है एज क्या है उनकी 50 से उपर एज़र दर्द रहता है गुटनों में जी बिटा और शांस की भी प्रॉब्लम है जैसे थोड़े सांस की भी प्रॉब्लम होती होने जी जी पिटा देखिये आपके पिताजी अगर लहसन खा सकते हैं तो जब खाना खाते हैं तो चार से लहसन चील के उनके कहने के साथ में दे Pictures करें कहा है कि एक निवाले में एक लहसन चबा के खाले और फ्र बात में सारा खाना खालें ऐसी चार पांच लहसन छे छे लहसन जितना भी उखा सके निवाले के साथ कहाएं में तो बुरे नहीं लगतें लेकिन यह सांस के रोक को उनका में सकते हैं और दिल का बड़ा ख्यार लखेंगे बीपी का बहुत ख्यार लगते हैं ये मामूली सी देखने की चीज़े लेकिन रोज खिलाया करें उने और ये जो है उनका दर्द है इसके लिए एक गौंड आता है गौंड सिया काला गौंड इसका कहते हैं नकली बहुत मिलता असली लें और रो मैटेरियल लें पाउडर बनाएं और अधा अधा गिरां या उससे भी कम दिन में दो दो समय आप लीजे नाश्ते के बाद रात को खाने के बाद तो पिता जी का ठीक होना मुम्किन है जी अगले कॉलर है साहरनपूर से हमारे साथ श्याम सिंग जी स्वा सब्सक्राइब है अच्छा नीचे को निकलती है ठीक है अच्छा दिखिए पांच बार आपको गरम पानी पीना है और एक घंटा पैदल चलना है धूप में अगर चल नहीं सकते तो धूप में बैट जाए बस ये भी काफी है और अपने खाने में अपने घर में जो खाने बनाने के जिम्मेदार हैं उन से कहिए कि इतनी अद्रक और इतना लहसन डाला करें देखिए जैसे मैं हाथ कता रहा हूं हमारी महिलाएं ज़रा कंजूसी करती हैं तो बस इससे भी आप ठीक हो सकते हैं और कोई दवा की जरुवत भी नही अश्य जाते हैं तो एक आता है जैतून का नमक ये देखने में नमक जायके में नमकीन नहीं होता ये सो दो सो गराम कहीं मिल जाये असली तो आद़ गराम एक गलास पानी में मिलाकर पिलिया करिये दिन या दो बार बस काफी आपके पेट के रुगों के लिए और ये आपके पेट को मजबूर करेगा कि वो अपना काम अच्छे से करे और आप से हत्मन जिन्दगी गुजार सके